नमस्कार उत्तराखंड। दोस्तों, आठ दिनों के बाद आपके चैनल राष्ट्रनीति इंडिया पर वापस मैं आया हूं। आपको पता है कि हमारे चैनल के खिलाफ कैसे साजिश और षड्यंत्र किए गए और वीडीओ और वीपीडीओ परीक्षा पर बात करने की सज़ा हमारे चैनल को दी गई। आज क्रांतिकारी दिन है, क्योंकि एक तरफ आज सुप्रीम कोर्ट ने देशद्रोह के कानून पर रोक लगा दी है और दूसरी तरफ मैंने विजय प्राप्त करी और तमाम लड़ाइयों के बाद मैंने अपना चैनल फिर से वापस हासिल कर लिया। दोस्तों, वीडीओ और वीपीडीओ परीक्षा में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आ गई है। कई ईमानदार बच्चों को ये बात सता रही है कि कहीं इस पर कोई रोक ना लग जाए। देखिए, जो बच्चे ईमानदारी पूर्वक सेलेक्ट हुए हैं, मैं हजार बार कह चुका हूं, एक लाख बार कह चुका हूं कि आप लोग निश्चिंत रहें, आप लोगों के साथ सभी लोग मजबूती के साथ खड़े हैं। लेकिन हम काली भेड़ों को छोड़ नहीं सकते, कभी भी हम उन काली भेड़ों को शांति से जीने नहीं दे सकते। आप लोगों से आज मैं एक कहानी के माध्यम से बात करना चाहता हूं। आप लोगों को पानी और हवा की तरह व्यवहार करना होगा। अब आप कहेंगे कैसी बात मैंने कह दी। देखिए, अगर आप पानी में एक तलवार चलाओगे तो तलवार पास हो जाती है और पानी अपने जैसा रहता है। हवा में आप तलवार घुमाओगे, हवा कटती नहीं है। तो ऐसे ही जो ईमानदार प्रत्याशी हैं, जिनने अपनी मेहनत से करी है, उसे भ्रष्टाचार के खिलाफ चलने वाली मेरी जुबान रूपी तलवार से डरने की कोई जरूरत नहीं। और जो लोग भ्रष्टाचारी हैं उन्हें बिल्कुल डरने की जरूरत है, क्योंकि आज ये ऐतिहासिक दिवस है, ऐतिहासिक दिन है। और इसीलिए मैं आज एक बात आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं दोस्तों, क्योंकि सवाल सिर्फ VDO VPDO परीक्षा का नहीं है, सवाल है UKPSC लोअर पीसीएस में बारह सवाल जो रद्द हुए थे उनका सवाल है, आगे आने वाली पुलिस परीक्षा जो है वो कैसे ईमानदारी और पारदर्शिता के साथ संपन्न होगी। सवाल है पटवारी, सवाल है लेखपाल, सवाल है सब इंस्पेक्टर। क्योंकि ये बात अब किसी से छिपी नहीं कि भ्रष्टाचार का साया किस प्रकार से हमारे परीक्षाओं में लगातार आते रहता है। कहीं कम मात्रा में सही, कहीं ज़्यादा मात्रा में सही, छुटपुट घटनाएं बार बार रिपोर्ट की गई है। तो ऐसे में आज ये जंग केवल हमारे राज्य में भ्रष्टाचार को समाप्त करने और राज्य से भ्रष्टाचार को हमेशा हमेशा के लिए विदा करने के लिए है। ये जंग किन्हीं VDO VPDO में सेलेक्ट हुए उम्मीदवारों के खिलाफ नहीं है। आपकी लड़ाई हमसे नहीं, हम की लड़ाई, हमारी लड़ाई आपसे नहीं। हमें तो सबको मिलकर के भ्रष्टाचार मुक्त उत्तराखंड की दिशा में ही प्रयास करना चाहिए।
और मुझे पता चला कि बहुत ही जल्द ये मामला कोर्ट में जा सकता है। ऐसा बहुत सारे लोगों ने मुझसे कहा कि हम जाना चाहते हैं, आप हमारा समर्थन करें। लेकिन मैंने कहा कि मैं किसी भी मामले में फ़िलहाल आप अपने तरीके से कोर्ट जाना चाहते हैं, आप जाइए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जब तक उत्तराखंड का युवा युवा जागृत नहीं होगा, कोर्ट जाने का भी कोई फायदा नहीं है। क्योंकि लोग सोच रहे हैं कि आज जो ये मुद्दा है, आज ये जो मसला है, ये केवल VDO VPDO तक ही है, लेकिन ऐसा नहीं है। कई लोग सोच रहे होंगे कि हमारा तो कनिष्ठ सहायक में हो गया, कई लोग ये सोच रहे होंगे कि हमारा एसआई में हो जाएगा, पटवारी में हो जाएगा, पुलिस में हो जाएगा। लेकिन आप ये मत भूलिए कि वही तंत्र प्रशासन है परीक्षा कराने वाला, वही माफिया लोग फिर से इसमें अपनी सेंधमारी करेंगे। तो जब हम अभी से इनके पेंच कस के रखेंगे तभी जाकर के परीक्षाएं भी पूरी तरीके से निष्पक्ष संपादित हो पाएंगी। और आज हमारा बिल्कुल सीधा सीधा मंतव्य है कि किसी भी तरीके से एसआईटी करवाई जाए और काली भेड़ों को पकड़ के लाया जाए। और अगर ऐसा नहीं होता है तो यकीनी तौर पर तो यकीनी तौर पर हमें मुख्यमंत्री धामी के खिलाफ चुनाव में बिगुल फूकना चाहिए। भले हमारे में से कोई कैंडिडेट खड़ा हो जाए, अगर कैंडिडेट खड़ा नहीं होता तो धामी जी के खिलाफ सबसे पावरफुल कैंडिडेट है, उसे युवाओं का समर्थन देना चाहिए। क्योंकि मैंने पहले भी कहा था कि सरकार किसी से नहीं डरती, सरकार गिरने से डरती है। और अगर उन्हें अपने चीफ मिनिस्टर हारते हुए दिखाई देंगे तो निश्चित तौर पर सरकार घुटनों के बल बैठेगी भी और युवाओं की बात मानेगी भी। तो मैं आप लोगों से लगातार ये अपील करता हूं और वापस आ गया हूं। जो लोग सोच रहे थे कि ये कभी ना आएगा, उन लोगों के लिए फिर से उनकी नाक में दम करने के लिए। और हाँ, इस चैनल के नीचे हमारा राजनीति इंडिया टू है, तो प्लीज उसे भी आप सब्सक्राइब करें। जय देवभूमि, जय उत्तराखंड, भारत माता की जय हो।